मेरे प्यारे देशवासियों, देश के बहत्तरवें गणतंत्र दिवस के शुभ अवसर पर आप सबको हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। आज का दिन स्वतंत्रता संग्राम के महान नेताओं को याद करने का दिन है, जिनके प्रयासों से पहले देश को आज़ादी मिली और फिर 26 जनवरी 1950 को देश का संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न गणराज्य के रूप में पुनः उदय हुआ। पिछले 70 वर्षों के दौरान जिस एकता और समरसता की भावना से देश ने निरंतर प्रगति की है, उसमें हमारे संविधान का सबसे बड़ा योगदान है। हमारा संविधान सात दशकों के बाद भी समय की हर कसौटी पर खरा उतरा है और आज भी करोड़ों भारतीयों की आशाओं और आकांक्षाओं की पूर्ति करने का सशक्त माध्यम है। हमारा संविधान भारतीय सभ्यता और संस्कृति का वो जीवंत दस्तावेज है जो न्याय की स्थापना करता है, सबके कल्याण का मार्ग दिखाता है। इन सत्तर वर्षों में हमारा गणतंत्र परिपक्व हुआ है और हमने सामाजिक, आर्थिक, वैज्ञानिक और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बहुत प्रगति की है। परंतु हमारा लक्ष्य लोकतांत्रिक मूल्यों पर चलते हुए सशक्त और आत्मनिर्भर भारत का निर्माण है। ये तभी हो सकता है जब देश का हर नागरिक संविधान को पढ़े और समझे, अपने संवैधानिक अधिकारों के साथ संवैधानिक कृत्यों के निर्वहन को भी प्रतिबद्ध हो। आइए आज हम सब प्रण करें कि संवैधानिक और लोकतांत्रिक मूल्यों को आत्मसात कर राष्ट्र निर्माण के इस पुनीत यज्ञ में अपना सर्वश्रेष्ठ योगदान देने के कृत संकल्प रहेंगे। इसी मंगल कामनाओं के साथ मैं आप सभी को स्वस्थ, समृद्ध और सुखी जीवन के लिए शुभकामना देता हूँ। जय हिंद।